पश्चिम बंगाल की भवानीपूर सीट पर होने वाले उक्चुनाव के लिए अब टीमसी और बीजेपी उमीदवारों के चेरे साफ हो चुके हैं एक और जहां ममता बेनरजी आज भवानीपूर सीट के लिए अपना नमानकन दाखिल करेंगी तो दूसरी और बीजेपी ने भी उनको टकर देने के लिए प्रियंका टिब्रेवाल को चुनावी मैदान में उतारने का एलान कर दिया है भवानीपूर विधानसबा सीट पर 30 सितंबर को उप्चनाव के लिए मदान होना है वोटों की गिंती 3 अक्टूबर को होगी तो आप भवानीपूर में खेला हो बे आपको बता दें कि ममता बेनरजी के खिलाफ प्रियंका टिब्रेवाल जो की बीजेपी की उमीदवार है उनको चुनावी मैदान में उतारा गया है यानि की कड़ी टकर देखने को मिल सकती है हालाकि भवानीपूर की जनता किसको अपना अशरवात देगी ये देखने वाली बात होगी लेकिन इस बीच आज नामानकन दाखिल करेंगी ममता बेनरजी और उनके खलाफ बीजेपी ने प्रियंका टिब्रेवाल को अब चुनावी मैदान में उतार दिया है कि बीजेपी की ओर से केंद्री मंत्री स्मृती इरानी हरदीप सिंग पुरी बंगाल बीजेपी के अध्यक्ष दिलीब घोष समेत 20 स्टार प्रचारखों की लिस्ट जारी कर दी गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर बंगाल बीजेपी की अब लिस्ट जारी कर दी गई है आपको बता दें बंगाल में बीजेपी प्रचारखों की जो लिस्ट है वो जारी कर दी गई है दलीप घोष, रुवेंदू अधिकारी, स्मृती इरानी भी प्रचार करेंगी यतेंद्र हमाई साथ फोल लाइन पर जुड़ गए है यतेंद्र और कौन-कौन शामिल है इस प्रचार लिस्ट में देखे बड़कुल बीजेपी ने जो बाई लेक्शन होने हैं इसमृती इरानी, मनुष तिवारी, हरदीप सिंग्पुरी इन लोगों को शामिल किया गया है इसके अलाबा जो वहां के प्रचे मंगाल के बीजेपी के नेता है उसमें वो शामिल है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो प्रभारी है प्रचे मंगाल के उसमें केलाश वीजे वर्गी का नाम नहीं है लेकिन पूर्व केंद्रिय मंत्री बावल सुपरियों है जो राजनीती कारकरमों से सन्यास लेने की घुश्रा कर चुके है उनका नाम इसमें शामिल किया गया है अला कि आम तोर पर जो प्रभारी होते हैं जब बाई-एलेक्शन होता है तो केंपेंड में शायद बीजे पी की तरफ से बताया गया कि उनको नहीं रखा जाता है लेकिन बाकी के और कई बड़े चेहरे जो केंद्री है इस सर के नेता हैं बीजे पी के मंत्री है केंद्र में उनको इसमें शामिल किया गया है आपको बता दें कि प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी गई है बीजे पी की ओर से और बंगाल में अब भवानीपूर में खास तोर पर जादा दंगल देखने को मिलेगी जहां पर ममता बेनर जी उक्टुनाव लड़ेंगी भवानीपूर का और उनके सामने होंगी प्रियंका टिब्रिवाल जिनको उतारा गया है बीजे पी की ओर से और आपको बता दें कि बंगाल में जो हिंसा हुई है उसको लेकर वकील भी रही थी वो और उन्होंने वो केस भी जीता था यानि की कड़ी टकर देखने को मिल सकती है बंगाल में और भवानीपूर में आज अपना नामानकन भी दाखिल करने वाली है ममता बेनर जी और उसी को लेकर अब स्टार्ट प्रचारों की जो लिस्ट है वो जारी कर दी गई है बीजेपी की ओर से जहां पर आपको बता दें कि बीजेपी ने इन स्टार्ट प्रचारों की लिस्ट जारी की है और बीजेपी की ओर से किंद्री मंत्री स्मृती इरानी हरदीप सिंग पूरी बंगाल BJP के अद्याक्ष दिलीब खोश समेत 20